हेलो स्टूडेंट्स तो आज हम सीखते हैं पॉलिनोमियल डिवीजन कैसे कर सकते हैं। ये भी सिंपली डिवीजन की तरह ही होती है। तो चलिए हम एक ये क्वेश्चन करके दिखाते हैं कि कैसे हो सकता है पॉलिनोमियल डिवीजन। तो सबसे पहले हमने टू एक्स स्क्वायर को डिवाइड करना है और यहाँ पे हमें एक्स प्लस वन गिवन है। तो हम टू एक्स स्क्वायर कैसे बनाएँ? तो यहाँ पे हमें एक्स गिवन है तो एक्स के साथ क्या मल्टीप्लाई करेंगे कि टू एक्स स्क्वायर बन जाए। तो हम अगर इसके साथ टू एक्स मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें मिल जाता है टू एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे लिखा मैंने टू एक्स। अब इसको इसके साथ अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बना टू एक्स स्क्वायर, उसे यहाँ पे लिख लिया। नेक्स्ट हमारा प्लस वन, तो अगर हम टू एक्स को वन के साथ मल्टीप्लाई करें तो क्या बनता है प्लस टू एक्स। यहाँ पे हम डिवाइड करेंगे, ये प्लस का है तो यहाँ पे हम नेगेटिव कर देते हैं, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे हम नेगेटिव कर देते हैं, ये हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा टू एक्स प्लस वन। ये जो हमारा बच गया था वो हमने ऐसे ही लिख लिया। अब हमारे पास है टू एक्स, तो यहाँ पे हमें एक्स गिवन है। अगेन हम किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स बन जाए, हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू के साथ, प्लस टू के साथ। अब हमने टू को एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया, हमें मिल गया टू एक्स। प्लस वन के साथ टू को मल्टीप्लाई करें प्लस टू, यहाँ पे हमारा साइन चेंज हुआ नेगेटिव, तो ये कैंसिल आउट हो गया। यहाँ पे हमारा साइन चेंज हो गया, टू उसमें से वन को माइनस करेंगे हमारे पास आ जाएगा वन, और जो बड़ी रकम है वो टू है, उसके सामने जो निशान है वो है माइनस, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन। ये हमारा आ गया रिमाइंडर। एक और क्वेश्चन है, यहाँ पे हमारे पास एक्स क्यूब गिवन है। अब हम इसको ट्वेंटी सेवन एक्स बनाना है, एक्स की क्यूब, तो यहाँ पे एक एक्स गिवन है, एक्स स्क्वायर चाहिए और थ्री गिवन है, हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे नाइन के साथ, तो नाइन एक्स स्क्वायर, तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे हमें मिला ट्वेंटी सेवन एक्स क्यूब। आगे हमारे पास माइनस, तो नाइन को टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे eighteen x square as it, तो यहाँ पे हमारा साइन चेंज हुआ, ये कैंसिल आउट हुआ, यहाँ पे हमारा पॉजिटिव का साइन आ गया और हम एटीन में से नाइन को एटीन में से नाइन हम प्लस कर देंगे और प्लस करने से हमारे पास आ गया ट्वेंटी सेवन एक्स स्क्वायर, और जो हमारे पास पीछे बच गया था वो हमने ऐसे ही लिख लिया। अब हमारे पास है ट्वेंटी सेवन एक्स स्क्वायर, अब थ्री और एक्स गिवन है, एक्स गिवन है, एक एक्स चाहिए, तो हमने क्या किया नाइन एक्स के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। अब हम इसको थ्री एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी सेवन एक्स स्क्वायर आ जाएगा, नाइन एक्स को माइनस टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे माइनस एटीन एक्स आ जाएगा। अब इसको फिर से माइनस करेंगे, यहाँ पे नेगेटिव है तो यहाँ पॉजिटिव हो जाएगा, एटीन में से थ्री को माइनस करेंगे फिफ्टीन आ जाएगा, फिफ्टीन एक्स। अब बड़ी रकम के मूरे प्लस का निशान है तो ये प्लस ही रह जाएगा, माइनस नाइन हम एज it लिख लेंगे। अब हमें चाहिए फिफ्टीन एक्स, यहाँ पे है थ्री एक्स, मतलब एक्स तो है अब फिफ्टीन बनाना है तो इसको हम फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे फाइव एक्स, तो फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करें फिफ्टीन एक्स और माइनस टू के साथ फाइव को मल्टीप्लाई किया तो माइनस टेन। हमारे पास क्या जाएगा, यहाँ पे साइन चेंज हुआ, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव हो गया, टेन में से नाइन गए वन, ये हमारा रिमाइंडर आ गया। ये क्वेश्चन आपके लिए है, आप इसको सॉल्व करके मुझे कमेंट में आंसर ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you very much.